पहलवान Sagar Dhnakhar हत्याकांड तो आपको याद ही होगा, जिसके आरोप में Olympian Sushil Kumar जेल काट रहा है। हालांकि इस मामले में अभी सुशील की सजा का ऐलान होना बाकी है और इसी वजह से कोर्ट केस जारी है। मगर इस बीच पहलवान Sagar Dhnakhar के माता पिता ने Olympian Sushil Kumar पर गंभीर आरोप लगाए हैं। सागर के माता पिता का कहना है कि Sushil Kumar की ओर से उन्हें समझौता करने के लिए धमकियां मिल रही है। परिजनों ने अमित नाम के एक शराब कारोबारी को Sushil Kumar का करीबी बताते हुए कहा कि अमित और उसके साथ छह से सात पुलिसकर्मी और कुछ अन्य लोग उनके घर आए और समझौते का दबाव बनाने लगे, मगर सागर के परिजनों ने समझौते से इनकार कर दिया। परिवार का कहना है कि Sushil Kumar की ओर से पहले भी समझौते को लेकर धमकियां मिल चुकी हैं, जिसके मद्देनजर सागर के माता पिता ने पुलिस से सुरक्षा की गुहार लगाई थी, मगर उन्हें और केस के मुख्य गवाह को अभी तक कोई सुरक्षा नहीं दी गई है। पुलिस और Sushil Kumar की भूमिका के अलावा इस केस में सागर के पिता ने एक और चौंकाने वाला खुलासा किया है, जिसमें खाप पंचायतों की भूमिका निकलकर सामने आई है। सागर के पिता का कहना है कि केस की पिछली तारीख इक्कीस अप्रैल थी और सोलह अप्रैल को समझौते के लिए दबाव बनाने की मंशा से इस मामले में उनके ही गांव में एक पंचायत बुलाई गई थी। Haryana tak को इस मामले में खाप की भूमिका की पड़ताल के दौरान दो लेटर हाथ लगे हैं। पहला लेटर पालम तीन सौ साठ खाप की ओर से लिखा गया है और दूसरा धनखड़ बारह खाप की ओर से। Palam Khap की ओर से Dhankhar Khap को लिखे इस पत्र में मृतक Sagar Dhnakhar के गांव बाकेटा में एक पंचायत बुलाने का आग्रह किया था, जिसके माध्यम से सागर और उसके परिवार को भाईचारे के नाम पर कोर्ट के बाहर ही समझौते के लिए मनाया जा सके। इसके जवाब में Dhankhar Khap ने भी Palam Khap के आग्रह का समर्थन करते हुए भाईचारे के नाते मामले को कोर्ट से बाहर ही सुलझाने का समर्थन कर दिया। इससे जाहिर होता है कि Sagar Dhnakhar के पिता समझौता करवाने में खापों के दखल की जो बात कह रहे हैं वो सौ फीसदी सच है और खापे भी भाईचारे के नाम पर एक हत्या आरोपी को बचाने की वकालत करती नजर आ रही है। अंत में आपको सुनाते हैं कि सागर के पिता का इस पूरे मामले को लेकर क्या कहना है।
पुलिस कमिश्नर से मिलने गए थे, क्या पूरा मामला है?
मामला ये है जी, बारह तारीख को मैं दिल्ली गया हुआ था अपने हेल्थ चेकअप के लिए, तो पीछे से मेरे घर पे अमित ठेकेदार है, वो आठ सात पुलिस वाले और आठ सात अननोन पर्सन को लेकर मेरे घर पे आया। अब भाई इससे राजीनामा कर लो, इस केस को वापस उठा लो, तो ना तो ठीक नहीं होगा, ना तेरे गवाह को भी और तेरे को भी कहीं फंसा देंगे। तो उसमें यहाँ से जाने के बाद रात को नौ बजे सोनू माल है जो इस केस में गवाह है, जिसने ठोक कर गवाही दे रखी है, तो उसकी क्रॉसिंग क्रॉसिंग बाकी रह रही है, तो उससे पहले इसको अंदर करके और इस पर दबाव डलवा के इसको इस गवाही से मुकरवाने का प्लान चल रहा है।
कौन करवा रहा है इस पूरे मामले को?
तो वही सुशील करवा रहा है जी। सुशील है, तगड़ी पार्टी है, तो कहीं से प्रेशर डलवा दिया होगा, तो तो ना तो मेरे घर पे आने का क्या मतलब था, उन्होंने अरेस्ट करना था कहीं और से करते भाई, रोड पर खड़े हो जाते रोड पर।
पुलिस कमिश्नर से मिलने गए थे, क्या बोले फिर वो?
तो पुलिस कमिश्नर तो कोर्स पर गए हुए थे, डी सी पी साहब से मिला था मैं, फिर डी सी पी साहब से मैंने यही कहा था सर इसकी निष्पक्ष जांच करवाई जाए कि ये मेरे घर पर किस लिए गए थे।
फिर क्या कहा उन्होंने?
तो उन्होंने सिटी एस एच ओ के पास भेज दिया हमारे को।
हम्म
वो बोले सी सी टी वी की फुटेज निकलवाओ, मेरे घर पे तो सी सी टी वी फुटेज है नहीं, तो चौक से मन कुछ निकलवा कर दी भी है।
उसमें आते जाते दिखाई दे रहे हैं।
हाँ, गाड़ी रुकती दिखाई दे रही है चौक पे, पुलिस वाले उतरते नजर आ रहे हैं कुछ आदमी का।
अब क्या लगता है पूरे मामले में आपको?
तो मेरे को यही लग रहा है जी ये गवाह है और दो तीन गवाहियाँ और रह रही है मैन, तो इसमें यही था अगर जो सोनू माल को मेरे घर से अरेस्ट करवा देते तो सारे गवाह को ये हो जाता भाई ये तो अशोक ने राजीनामा कर लिया है इनसे और ये हमारी क्यों, हम क्यों दुश्मनी मोल लें, तो वो भी मुकर जाते। तो इसको सोनू को जेल में भेज के कहीं अंदर से बदमाशों का दबाव डलवा कर तो इसको भी तोड़ने की कोशिश में ये कार्रवाई चल रही है।
आप क्या चाहते हो पूरे मामले में? अब
मैं यही है जी इसकी निष्पक्ष जांच हो, मेरे घर पर किस लिए आए पाँच साढ़े चार पाँच बजे के करीब।
पाँच बजे से आए और इसका
हाँ,
अब क्या सभी गवाही हो चुकी हैं सुशील बाबू?
मुकदमा
सोनू ने गवाही दे दी है सुशील के खिलाफ ठोक के, इसकी क्रॉसिंग बाकी रह रही है, तो उसको कैंसिल करवाने के लिए क्रॉसिंग में इससे गलत बयान दिलवाने के लिए जय भगवान नाम है इसका, वैसे सोनू माल कह दे, तो इसको अंदर करके।
जय भगवान है इसका, और जो इसके खिलाफ मुकदमा दिया अमित ने।
ये अमित कौन है?
अमित रोलद का ठेकेदार है, शराब का ठेकेदार है, तो इसने सोनू ने इससे ठेके ले रखे हैं, तो इनका कुछ लेन देन था तो वो बैठ कर निपटाओ। तो मेरे घर पे आने का क्या मतलब था जी, मेरे घर पे किस लिए आए हो? तो ये।